एम्पियर और वोल्टेज मीटर की वायरिंग कैसे की जाती है, ये देख सकते हैं एम्पियर मीटर है, इसकी रेंज 30 एम्पियर तक जाती है। ये वोल्टेज मीटर है, इसकी रेंज 300 वोल्ट तक जाती है। अब इसकी वायरिंग की बात करें, एम्पियर मीटर के पीछे दो वायर होते हैं। वोल्टेज मीटर की बात करें, वोल्टेज मीटर के नीचे दो वायर होते हैं। सबसे पहले हम वोल्टेज मीटर को टेस्ट करेंगे। वोल्टेज मीटर को डायरेक्टली न्यूट्रल फेज देते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं वोल्टेज मीटर अच्छे खासा वर्क कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं 200 वोल्ट यहाँ पर वर्क कर रहा है। वोल्टेज मीटर को डायरेक्ट लोड के साथ में आप डायरेक्टली चला सकते हैं। एम्पियर मीटर किस तरह से काम करता है, आप इसे डायरेक्टली आप न्यूट्रल फेज देते हैं तो एमसीबी जो है ट्रिप कर जाती है। ये देख सकते हैं, दोबारा देखते हैं तो ट्रिप कर जाती है। तो इसकी वायरिंग किस तरह से की जाती है, इसका एक वायर मीटर का फेज में लगाना है, दूसरा वायर छोड़ देना है। होल्डर का एक वायर आपको न्यूट्रल में लगाना है, छोड़ देना है सेकंड वायर को। इन दोनों को आपस में एक जगह इकट्ठा कर देना है। तो ये कनेक्शन जो है सीरीज कनेक्शन हो गया है। अब यहाँ से जो फेज कनेक्शन है ये मीटर के अंदर से होते हुए सीरीज होते हुए सीधा होल्डर के अंदर जा रहा है और जो ग्रीन कलर का न्यूट्रल है वो भी सीधा होल्डर के अंदर जा रहा है लोड के लिए।